हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। और गाइस आज की इस वीडियो में हम habbe Shifa tablet यानी habbe Shifa दवाई की बात करेंगे। गाइस habbe Shifa दवाई हमदर्द कंपनी बनाती है और इसके अलावा और भी दूसरी कंपनी है जो इसको बनाती है। गाइस ये एक हमदर्द की क्लासिकल मेडिसिन है जिसके बहुत सारे यूजेस होते हैं, यानी इसके बहुत सारे फायदे होते हैं। दोस्तों सबसे पहले अगर हम फायदे देखें इसके, तो अगर किसी को नया या पुराना बुखार है, यानी नया या पुराना बुखार, जैसे कि किसी को काफ़ी समय से बुखार है जिसको पुराना बुखार कहते हैं और बुखार जो है ख़त्म नहीं हो रहा है, तो इस तरह के नए व पुराने बुखार के लिए काफ़ी अच्छा होता है, इसको दूर करती है। अगर किसी को हाथ पैरों में जकड़न है, हाथ पैरों में ऐंठन है, मरोड़न हो रही है, तो इसमें फ़ायदेमंद है। और शरीर में लगातार किसी को बुखार बना रहता है जिसकी वजह से शरीर में जकड़न, हरारत जैसी रहती है, इसको ठीक करती है। इसके अलावा किसी को नज़ला जुकाम खांसी हुआ है, नज़ला जुकाम खांसी ठीक होने का नाम नहीं ले रहा है, तो ऐसे नज़ला जुकाम खांसी के लिए काफ़ी मुफीद है और काफ़ी अच्छी होती है। दोस्तों ये जो नज़ला जुकाम खांसी है, सर्दी के मौसम में हुआ हो या सर्दी के कारण हुआ हो, जैसे कि सर्दी का मौसम आजकल चल रहा है, मौसम चेंज हो रहा है, तो बहुत सारे लोगों को ये समस्याएं देखी जा सकती हैं, तो इसके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है, इसे ठीक करता है। और जिनका सर्द मिजाज है, यानी जिनका जो बॉडी की प्रॉपर्टी है वो सर्द है, कोल्ड वाली है, तो उनके लिए भी काफ़ी अच्छा होता है, उनके लिए मुफीद है। गाइस ये एक गर्म प्रॉपर्टी वाली मेडिसिन है, मतलब गर्म खुश्क मिजाज की दवाई है। और ऐसे लोग जो नशा करते हैं और नशा नहीं छोड़ पा रहे हैं, मान लीजिए कोई किसी तरह का नशा करते हैं और उसको छोड़ने में उनको काफ़ी परेशानी हो रही है, तो इसको नशा छोड़ने के लिए भी यूज़ किया जाता है, इसका इस्तेमाल करवाया जाता है। ऐसे लोगों में ये काफ़ी अच्छा काम करती है। दोस्तों ये एक एंटीपायरेटिक और एंटी स्पास्मोडिक होती है, मतलब एंटीपायरेटिक की बुखार को ठीक करती है, बुखार को कम करती है, बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन करती है। एंटी स्पास्मोडिक का मतलब है कि पेट में होने वाले या मसल्स में होने वाले जो भी क्रैम्प्स हैं, ऐंठन मरोड़न है, इसके लिए फ़ायदेमंद होती है और काफ़ी रिलैक्स कराती है। दोस्तों इसके अलावा अगर किसी को हेडेक होता है, सर में दर्द होता है, तो सर दर्द के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। तो गाइज इस तरह से इस मेडिसिन के बहुत सारे यूजेस होते हैं अलग अलग कंडीशन में। और गाइज सबसे अच्छी बात यह है कि ये एक यूनानी मेडिसिन है जिनके अपने कोई साइड इफेक्ट वगैरह नहीं होते हैं, तो इनको जो है आसानी से लिया जा सकता है और किसी भी तरह के साइड इफेक्ट वगैरह नहीं करती है, काफ़ी सेफ मेडिसिन होती है। गाइज अगर हम बात करें इसके कंपोजिशन की, तो इसके अंदर जंजबील, रेवड़ चीनी, तुख्म धतूरा, समगम, अरवी, इन सभी बहुत सारी यूनानी जड़ी बूटियां होती हैं जिनसे मिलाकर इसको गोली की फॉर्म में तैयार किया जाता है और इसकी गोलियां बनाई जाती हैं। दोस्तों बात कर लें यहाँ इसके अगर हम डोज सेक्शन की, तो इसकी जो डोज है ये आपको हमेशा अपने हकीम या डॉक्टर की सलाह से लेनी है। जनरली अगर हम बात करें तो इसकी एक एक गोली सुबह और शाम, यानी एक एक गोली सुबह शाम खाने के बाद में गर्म पानी से, हल्के गुनगुने पानी से लेनी होती है। तो ये इसका जो है डोज होता है। और गाइज ये छोटे बच्चों के लिए बिल्कुल नहीं है, मतलब जो चिल्ड्रन होते हैं इनके लिए बिल्कुल भी नहीं देनी है, छोटे बच्चों के लिए बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसा इंग्रेडिएंट्स है जिसकी वजह से बच्चों को बहुत ज़्यादा नींद आएगी और उनको कुछ साइड इफेक्ट आ सकते हैं। तो इसको सही मात्रा में अगर कोई लेता है, ये मेडिसिन जैसे सिर्फ एडल्ट के लिए है, बड़े लोगों के लिए है, और ये इसका अगर सही मात्रा में सेवन करते हैं तो इसके कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं और ये काफ़ी अच्छे से अपना वर्क करती है गाइस। तो अब हम समझ लेते हैं इसकी कीमत क्या रहती है, इसकी जो एमआरपी है वो क्या होती है। तो साठ से सत्तर रुपये में आपको ये मिल जाती है। तो आप इसको ऑनलाइन फार्मेसी से खरीद सकते हैं या फिर आप यूनानी मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं, जहां से आपको उपलब्ध होती है गाइस, वहां से आप इसको ले लें और इस तरह से आप इसका सेवन कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।